नमश्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Pathfinder पर आपको मालूम होगा कि पाकिस्तान में जो Political Drama है वो काफी जादा बढ़ जुका है आपको यह भी मालूम होगा कि इमरान खान के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव यानि की No Confidence Motion को भी यहाँ पेश किया जाने वाला था लेकिन उसको बहुत लंबे टाइम से अभी जो है पोस्पोन किया जा रहा है अपनी इस कुरसी को बचाने के लिए अगर आप देखेंगे तो बहुत सारी चीज़ें सामने आ रही है जो latest बलकि यहाँ पर development सामने आई है जो की अब से लगभग 2-3 घंटे पहले ही सामने आई है पाकिस्तान के PM इमरान खान ने यहाँ पर यह दावा किया है कि उनकी जान को खत्रा है उनको यहाँ पर मारे जाने की बातचीत करी जा रही है और इसलिए उनकी जो security है उसको beef up किया गया है अगर आप देखेंगे तो यह तो केवल एक latest development है इसके पहले असल में क्या हुआ था अपने इस पद को बचाने के लिए इन्होंने अलग-अलग देशों के ऊपर आरोप लगाने शुरू कर दिये थे इन्होंने target किया USA को आप यहां पर देख सकते हैं यह वाली खबर आज दुपहर को सामने आई यह कल शाम की बात है जब इमरान खान hits out at USA as no confidence debate was postponed now obviously यहां पर USA का इसको लेकर कुछ ना कुछ जो है जवाब तो आना ही था and USA का कुछी घंटों के बाद यह जवाब सामने आता है that USA says कि जो भी दलीले जो भी यहां पर आरोप इमरान खान USA के उपर लगा रही है इनके अंदर कोई सच्चाई नहीं है इन्होंने कहा कि there is no truth to the charges it wants to outs इमरान खान यह भी आप देख सकते हैं इंदोस्तान टाइम्स की एक खबर है USA rubishes इमरान's claim of foreign conspiracy to unseat him from the PM seat बता दूं कि यहां पर इमरान खान ने केवल अमरीका को ही नहीं बलकि भारत को भी निशाना बनाया है और क्या हमें यहां पर जो है updates आ रही हैं उनके बारे में discussion आपके साथ करी जाएगी चले शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ मेरा नाम है अनिरुद यदि आप मुझे follow करना चाहते हैं तो यहां पर दियेगे टेलिजान टैनल के माध्यम से कर सकते है and also you can follow me on the Unacademy app using this particular handle so that आपको मेरी classes की notification time to time मिलती रहें also Unacademy आपके लिए आयुजित कर रहा है UPSC CSE combat जिसमें अगर आप enroll करते हैं और top ranks लेकर आते हैं तो आपको यहां पर Unacademy scholarship देगा इसमें enroll करने के लिए आपको use करना होगा code Uny UPSC दोस्तों इसकी तिथी है 3 April और समय होगा सुभे 11 बजे इसमें जाकर करके आपको खिस्सा ले सकते हैं right so आपको मालूम होगा कि Khan यानि कि Imran Khan जो right now उनकी government problems face कर रही है वो multiple fronts पे उनको दिक्कतें आ रही है सबसे पहली दिक्कत तो obviously economic mismanagement गी थी के चलते यहाँ पर कहा जा रहा है कि Pakistan में जो तेल के दाम है जो गास के दाम है जो बिजली के दाम है वो काफी बढ़ चुके हैं और उसके साथी में जो इनके ऊपर अब सबसे बड़ी चुनाती है वो security की बनी हुई है आज से just दो दिन पहले की ये खबर है पाकिस्तानी तालिबान अनाउंस रमदान ओफेंसिव अगेंस security forces तो इस चीज़ को लेकर जो है इनको खुद को समझ नहीं आ रहा कि किस तरीके से ये पाकिस्तान तालिबान को यहाँ पर contain करें किस तरीके से उनको ये काबू में लेकर आएं पेकाज उन्होंने जस्ट अभी दो दिन पहले यानि की बुदवार को ये अनाउंस किया कि हम लोग एक offensive यहाँ पर जारी करने वाले हैं अगेंस्ट अ सिक्यूरिटी फोर्सेज ये रमदान के टाइम पर अनाउंस्मेंट उनके द्वारा करी गई थी ये एक काफी बड़ी चुनौती थी और इसके बाद ऐसा कहा जारा था कि यानि की जो इमरान खान की government है वो बहुत जादा कमजोर बहुत वीक हो चुकी है और इसी लिए out of desperation अगर आप देखेंगे तो इनको यहाँ पर इन्हों ने recently एक speech यहाँ पर चल रही थी जिसमें कि इन्हों ने USA को यहाँ पर आरोप लगाए है यह कहते हुए कि इन्होंने पाकिस्तान की जो अंदरूनी यहाँ पर राजनीती है इसके अंदर दखल अंदाजी करी है और इन्होंने बलकी पहले ऐसा बोला कि USA ने ऐसा करा है बाद ने इन्होंने अपने ही statement को change कर दिया यह बोलते हुए कि ने-ने sorry मुझसे गलती हो गई इन्होंने कहा America has then he said oh not America but एक foreign country है जिसका कि मैं नाम नहीं ले सकता I mean from a foreign country we received a message यह आप देख सकते हैं यहाँ वाली यह news cutting पाकिस्तान PM इमरान खान names America later backtracks on threat letter mention now यहाँ पर basically इन्होंने एक और statement भी दिया इन्होंने कहा कि एक powerful country है जो कि इंडिया को support करती है जो कि पाकिस्तान के साथ गुसा है बिकास पाकिस्तान के जो PM है वो रश्या के दौरे पर गए थे so यह यहाँ पर clearly basically बता रही है कि यहाँ पर USA के उपर निशाना साधा गया था now इन्होंने USA के उपर निशाना क्यों साधा because ऐसी कुछ recording सामने आई थी जिसके लिए again कोई यहाँ पर ठोस evidence नहीं बताया गया है कोई news cutting सामने नहीं आई है केवल यह कहा जा रहा है कि कोई USA के senior अधिकारी है US में काम करने वाले जिन्होंने पाकिस्तान के जो ambassador हैं उनको यह कहा कि अगर इमरान खान यहाँ पर अपनी कुरसी को छोड़ देंगे मोदी को और पाकिस्तान के जो ex-PM रह चुके हैं नवाज शरीफ इनको भी target किया इन्होंने कहा कि मोदी और शरीफ जो हैं वो secretly नेपाल में मिला करते थे जैसे कि कुछ romance चल रहा हो और इसी चीज़ के लिए again यह दर्शाता है कि यह केवल दिखाना चाहते हैं कि जो इनकी सरकार है वो किसी भी पहले की सरकार से और किसी भी आने वाली सरकार से बहुत भेटर होनी चाहिए इस पूरी की पूरी conspiracy के खिलाफ obviously USA को जवाब देना था because USA यहाँ पे अगर चुप रहता तो शायद ऐसा लगता कि शायद USA इसको मान रहा है लेकिन USA ने इसका जवाब दिया इन्होंने कहा कि there is no truth to the charges it wants to oust Imran Khan जो US के वहाँ पे State Department के spokesman है Mr. Ned Price इन्होंने कहा कि there was no truth to the allegations बलकि इन्होंने साथ ने एक और चीज़ यहाँ पे clear कर दी कि हम लोग पाकिस्तान में चल रही जो developments है उनको closely follow जरूर कर रही है लेकिन हम लोग उनका respect करते हैं और हम लोग पाकिस्तान के constitutional process और rule of law का भी यहाँ पे पूर्ण तरीके से respect करते हैं तो हम लोग यहाँ पे रखल अंदाजी नहीं कर रही है आप देखें तो Khan यहाँ पे पूरी कोशिश कर रही है अपनी seat को बचाने के लिए इनका जो कलका भाशन था बहुत लंबा चोड़ा भाशन था जिसमें कि इन्होंने अपनी खुद की बहुत बढ़ाई करी और obviously बाकी देशों की यहाँ बुराई करी इन्होंने कहा कि इन्हीं की कोशिशों के वज़े से UN ने Islamophobia को एक global threat माना है इन्होंने basically एक religion card का भी इस्तिमाल करा ये कहते हुए कि because of me Islamophobia आज एक global threat की तरह माना जा रहा है and इसलिए इन्होंने कहा कि मैं यहाँ पे Pakistan को world stage पे ले जाने के लिए बहुत बड़ी कोशिश कर रहा हूँ and this is one more यहाँ पे desperate effort by Imran Khan to save his seat इसके इलावा इन्होंने बलकि ये भी कहा कि मैं अपनी कुर्सी से स्तीफा नहीं दूँगा मैं no confidence motion को face करने के लिए तयार हूँ और साथी में इन्होंने विपक्षी निता को ये भी कहा कि यहाँ पे Pakistan को बेचने के लिए लगे हुए है इन्होंने इस टाइम पर एक और statement भी दिया कि जब मैं क्रिकेटर भी था जब मैं बल्लेबास भी था तो I have always played till the last ball and I intend to do that even now as well So ये यहाँ पर आप देख सकते हैं again one more attempt and इसके इलावा ये लोग कोशिश किस तरीके से कर रही है कि जो no confidence motion आज से लगभग धाई या तीन हफते पहले होने वाला था उसको बार-बार पाकिस्तान की Parliament के द्वारा पोस्पॉन करवाया जा रहा है क्यूं? Because यहाँ पर जो deputy speaker है वो यहाँ पे PM इमरान खान की मदद कर रहे है और इस motion को यहाँ पे postpone करवाया जा रहा है बार-बार यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Parliament अब जो अगली sitting होगी यह अगले आने वाले Sunday यानि कि आज से दो दिन के बाद जो Sunday आएगा उस दिन सुभा-सुभा इसकी sitting होने वाली है और इसमें ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर पाकिस्तान के जो PM है वो अपनी majority lose कर दिंगे बिकॉज इनकी जो Total National Assembly है इसमें 342 लोग बैठते हैं और इसमें इनको चाहिए 172 seats अगर इनको अपनी majority को यहाँ पर प्रूफ करना है तो जिसमें से अलएड़ आप देखेंगे तो साथ यहाँ पर विधायक ऐसे हैं जो की विपक्ष में जा चुके हैं बलकि यहाँ पर कई सारे और विधायक भी ऐसे हैं जो कि already बता चुके हैं कि हम लोग यहाँ पे अपना दल बदलने वाले हैं, floor cross करने वाले हैं, और कोशिश यहाँ पे पूरी चल रही है, इमरान खान ने भी कहा है कि मैं भी अपने कुछ legal advisor से बातचीत कर रहा हूँ, लेकिन जो सबसे बड़ा यहाँ पे problem है वो है army का support, and army न विश्वास प्रस्ताव में उनकी हार होगी, जिसके चलते ऐसा कहा जा रहा है कि आने वाले दिनों में हमें पाकिस्तान के जो नए प्लहान मंत्री देखने को मिलेंगे, उनका नाम होगा शहबाज शरीफ, जो कि I think पहले पाकिस्तान के पंजाब के मुख्य मंत्री भी रह कराई है, प्लस और इकॉनिक जो कि आपकी त्यारी को किक स्टार्ट करने में हेल्प कर सकते हैं, यूसिंग दगोड अनि UPSC आप इस पर डिसकाउंट से सकते हैं और आपको मेरी परस्नल काइड़ेस भी अवेलेबल करवाई जाएगी, साथी में ये वाले बैचेस आपके इसके लावा अगर आप अकेले टेस्ट इस जिनार चाहते हैं वह भी आप लोग आप ले सकते हैं using the code अनि UPSC, thank you so much for listening, stay tuned and stay safe.